भारतीय टीम की उप कप्तान smriti mandhana क्रिकेट जगत में बहुत बड़ी स्टार बन चुकी हैं। बाएं हाथ की इस युवा बल्लेबाज ने 2014 में अपना अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू किया था। अब 26 साल की उम्र में स्मृति काफी नाम कमा चुकी हैं और इन्हें टीम इंडिया की आन बान शान माना जाता है। ऐसे में आज हम smriti mandhana के लाइफस्टाइल से जुड़ी कुछ अहम जानकारी आपको देंगे कि टीम इंडिया के इस क्वीन के क्या-क्या शौक हैं, कितनी नेटवर्थ है और बहुत कुछ। smriti mandhana की कुल नेटवर्थ 3.5 यूएस मिलियन डॉलर है, जो कि भारतीय रुपए के अनुसार लगभग 27 करोड़ रुपए है। स्मृति ने इतनी संपत्ति बीसीसीआई कॉन्ट्रैक्ट और टी ट्वेंटी लीग्स के अलावा विज्ञापन से एकत्रित की है। इस 26 वर्षीय खिलाड़ी को विमेंस टी ट्वेंटी चैलेंज और बीबीएल में तीन-तीन लाख रुपए मिलते हैं। वहीं बीसीसीआई के नए कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक उन्हें एक टेस्ट मैच के 15 लाख, एक वनडे मैच खेलने के 6 लाख और एक टी ट्वेंटी I match खेलने के 3 लाख रुपए मिलेंगे। बीसीसीआई कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में smriti mandhana ए ग्रेड की खिलाड़ी हैं, जिसके अनुसार सालाना उन्हें 50 लाख रुपए की सैलरी मिलती है। वह Guvi, Hero MotoCorp, Hyundai, Garnier, Red Bull, Mastercard, ITC, Vivel, Alcon Laboratories और एम्स्टेड इंडिया सहित कई ब्रांडों का प्रचार करते हुए भी कमाई करती हैं। 2018 में प्रमुख फुटवियर कंपनी बाटा ने भारतीय उपकप्तान को अपने पावर स्पोर्ट्स वियर ब्रांड के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया था, लेकिन एक साल बाद नाइकी ने उन्हें बहुवर्षीय सौदे के लिए साइन किया। इसके अलावा स्मृति के होम टाउन महाराष्ट्र सांगली में उनका अपना खुद का एस एम एटीन के नाम का एक रेस्टोरेंट है। अभी हाल ही में स्मृति और उनके भाई को इस कैफे के बाहर स्पॉट किया गया था, जिसकी तस्वीर इंस्टाग्राम पर काफी वायरल हुई थी। फिलहाल स्मृति के भाई इस रेस्टोरेंट की देखभाल कर रहे हैं। बता दें कि स्मृति के दिल्ली और मुंबई में दो आलीशान अपार्टमेंट हैं, जिनकी कीमत करोड़ों में है। वहीं उन्हें कार्स का काफी शौक है। उनके पास रेंज रोवर, ऑडी, बीएमडब्ल्यू जैसी कई और लग्जरी गाड़ियों का कलेक्शन मौजूद है। गौरतलब है कि क्रिकेट के मैदान के साथ-साथ smriti mandhana सोशल मीडिया पर भी छाई हुई हैं। इंस्टाग्राम पर उनके 6.3 मिलियन फॉलोअर्स हैं। अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट से वह लगभग 26 से 27 लाख रुपए कमा रही हैं। बाएं हाथ की यह युवा बल्लेबाज क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर को अपना आदर्श मानती हैं। वहीं क्रिकेट के मैदान के बाहर उन्हें ट्रेडिशनल लुक्स में रहना काफी पसंद है। वह अक्सर अपने ट्रेडिशनल लुक्स की तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर करती रहती हैं। दोस्तों, क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को अभी सब्सक्राइब करें। खबर पसंद आई तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल के लिए धन्यवाद।